चैनल के सभी दर्शकों को नमस्कार, जय श्री कृष्ण। पंचम भाव क्यों, किस लिए है, पहले मैं ये बता दूं। बहुत समय न लेकर के मुख्य विषय पर ही आऊंगा मैं। पंचम घर, पंचम भाव, पंचम मूल त्रिकोण से संबंध रखता है। यहाँ का कोई कारक ग्रह, यहाँ का स्वामी यदि केंद्र के ग्रह के साथ युति कर देता हो तो राजयोग, मंत्री पद इत्यादि के बारे में भी जान ले, जानने के लिए पर्याप्त है ये घर। प्रेम विवाह के बारे में जानना है तो है पंचम घर। संतान पुत्र प्राप्ति के लिए जानना है तो है ये पंचम घर। प्रतियोगी परीक्षाओं में उत्तीर्ण अनुत्तीर्ण होने का घर है ये। और सफलता तथा लॉटरी इत्यादि के बारे में बताने वाला घर है पंचम घर। और इस पंचम घर का और कितना महत्व बताऊं, आगे आइए चलते हैं, पंचम घर के बारे में जानते हैं। यहाँ से बुद्धि का संबंध भी है। पंचम भाव का बुद्धि से संबंध होने के कारण विद्या संबंधी प्रश्नों का विवेचन पंचम भाव, पंचम भाव के स्वामी यानी पंचमेश तथा विद्या कारक बुध द्वारा भी किया जाना चाहिए। इन तीनों में से जितने अंग अधिक बलवान होंगे तथा शुभ दृष्ट होंगे, उतने अधिक विद्या मनुष्य को हासिल होगी, प्राप्त होगी। फिर जातक का इष्ट देव कौन है और जातक किस इष्ट के माध्यम से अपनी मनोकामना पूर्ण करेगा, यही घर बताता है। इष्ट देव भी हमारे विचार तथा ध्यान का विषय है। इसलिए मनुष्य किस इष्ट देवता, विष्णु, शिव, दुर्गा, हनुमान आदि का चिंतन करता है, इस बात का विचार पंचम भाव से किया जाता है। सूर्य विष्णु रूप हैं, चंद्रमा सरस्वती रूप हैं, मंगल हनुमान जी रूप हैं, बुध पुनः विष्णु रूप तथा वेदांत रूप बृहस्पति, ब्रह्म रूप शुक्र दुर्गा रूप तथा शनि शिव भैरव रूप है। इसलिए जो ग्रह यहाँ पुष्ट होगा, बलवान होगा, उसी के अनुसार आपको अपने इष्ट देवता की आराधना से आपकी मनोकामना की सिद्धि होगी। मंत्री पद तीसरा विषय। यदि पंचम स्थान बहुत बली होगा तो मनुष्य में मंत्रणा शक्ति होती है, यानी दूसरों का मार्गदर्शन करने की योग्यता किस जातक में कितनी है, पांचवें घर का भाव बताएगा।
इसलिए बड़ा महत्वपूर्ण है और नियुक्ति मंत्री पद पर हो सकती है, इस बात का पता पंचम घर के ग्रहों से पता चलता है। अगर पंचमेश तथा दशमेश यानी दसवें घर का स्वामी व्यत्यय, शुभ व्यत्यय हो, अर्थात इन दो भावों के स्वामी नैसर्गिक शुभ ग्रह हों, पंचम और दसम घर के, और एक दूसरे की राशि में स्थित हो, मंगल बुध में जाए और बुध मंगल में आ जाए, आदि आदि। जैसे वृषभ राशि में दशम भाव में गुरु बैठे हैं और धनु राशि में पंचम भाव में शुक्र हो, तो पंचम तथा दशम का पारस्परिक संबंध होने के कारण जातक अपनी मंत्रणा शक्ति, एडवाइजरी कैपेसिटी, पंचम का लाभ राज्य दशम को पहुंचाने की योग्यता रखता है। हम यहाँ पर एक कुंडली भी आपको देंगे जिससे कि आपको पता लग जाएगा इसका भाव विवेचन समझाने का प्रयास करेंगे। अच्छा चलिए, पुत्र प्राप्ति के बारे में पंचम भाव कैसे बताता है। जन्म कुंडली में लग्न नवम से पंचम होता है, अतएव पिता का पुत्र अर्थात अपना स्थान है, सेल्फ स्थान है। इसी प्रकार निज भाव अर्थात प्रथम भाव से पंचम भाव जातक के पुत्र का भाव रखता है। समझने का प्रयत्न करिएगा। पुत्र का विचार पंचम भाव, उसके स्वामी पुत्र कारक गुरु, पुत्र कारक ग्रह है गुरु, और नवम भाव एवं नवमेश, इन सब के द्वारा जातक को निर्णय करना चाहिए। यदि ये सब निर्बल अथवा पाप युक्त और पाप दृष्ट हो तो पुत्र की प्राप्ति नहीं होती। जैसे किसी भी लग्न की कुंडली में यदि मंगल द्वितीय भाव में और शनि तृतीय भाव में हो और गुरु पंचम अथवा नवम में से किसी भाव में हो तो पुत्र या तो होता ही नहीं है, और यदि पंचमेश आदि के बलि होने के कारण हो भी जाए तो जीवित नहीं रह सकता है ना। विषय अत्यंत महत्वपूर्ण। शिशु अवस्था में ही मृत्यु को प्राप्त हो जाता है पुत्र। कारण यह है कि ऐसी स्थिति में शनि तथा मंगल दोनों पापी ग्रहों की पूर्ण दृष्टि पंचम पुत्र स्थान पर पड़ती है। इन्हीं दोनों पापी ग्रहों के कारण इनकी पाप दृष्टि के प्रभाव में आ पड़ता है। इस प्रकार पुत्रदायक अधिकांश अंग प्रबल पाप प्रभाव में आ जाते हैं, जिससे पुत्र प्राप्ति असंभव हो जाती है। पंचम भाव में सूर्य गर्भनाश करता है।
इस स्थान में बलवान चंद्रमा है अगर तो कन्या संतान अधिक देता है। इस भाव में मंगल विशेषतया शत्रु राशि का मंगल संतान का नाश करता है। इस स्थान में मेष राशि का मंगल भी पुत्र उत्पत्ति में बाधक होता है। क्योंकि मंगल बारहवें घर का स्वामी है, द्वादशाधिपति भी होता है और पंचम से अष्टमाधिपति होने से अनिष्टकारी हो जाता है। बुध तथा शनि के नवम पंचम में होने से पुत्र प्राप्ति विलंब से होती है, क्योंकि दोनों ग्रह ठंडे तथा नपुंसक हैं। गुरु इस स्थान में तभी शुभ फल करता है, अर्थात पुत्र कारक होता है, जब पापयुक्त पाप दृष्ट तथा निर्बल न हो। शुक्र इस भाव में पुत्र पुत्रियाँ दोनों देता है। शनि पंचम भाव में गर्भ हानि करता है। राहु तथा केतु का फल शनि तथा मंगल के अनुसार समझना चाहिए। यदि पंचमाधिपति शनि हो, बुध के नवांश में हो और बुध द्वारा ही दृष्ट भी हो तो संतान होना रुकने का योग बनता है। अब पांचवें घर से प्रेम प्रसंग के बारे में, प्रेम विवाह के बारे में कैसे विचार करें? पंचम स्थान प्रियतमा अथवा प्रियतम का है। जब इस भाव का संबंध सप्तम भाव अथवा उसके स्वामी से हो जाता है तो पुरुष का विवाह मर्यादित विवाह न होकर एक प्रेम विवाह हो जाता है। जैसे तुला लग्न हो और पंचमेश, क्योंकि कुंभ आ जाता है ना, तो पंचमेश कौन हो गया? शनि हो गया। सप्तमेश कौन हो गया? मंगल। मंगल के साथ एकादश भाव में स्थित हो अगर, तो मनुष्य प्रेम विवाह करता है, ना कि परंपरा अनुसार विवाह। इस तरह से यहाँ से प्रेम विवाह का पता किया जाता है। मनोविनोद का स्थान भी है पंचम। पंचम स्थान मनोविनोद का है। विनोद के स्थान जैसे सिनेमा, क्लब, खेल का स्थान आदि का विचार इसी भाव से करते हैं। यदि बुध शुक्र में चतुर्थेश और पंचमेश होकर व्यक्ति, युति अथवा दृष्टि कैसा भी संबंध हो तो व्यक्ति सिनेमा आदि विनोदप्रद स्थानों का व्यसनी होता है, यहीं से पता लगता है। प्रतियोगी परीक्षाओं के बारे में पंचम स्थान।
मतलब कॉम्पिटिटिव एग्जाम पंचम भाव चूंकि बुद्धि से संबंध रखता है, अतः प्रतियोगिता परीक्षाएं जैसे आईएएस आदि प्रतिस्पर्धात्मक परीक्षाओं का विचार पंचम स्थान से करना चाहिए। भाव, भावाधिपति तथा भावकारक, यहाँ बुध का नियम यहाँ भी लागू होता है। अब लॉटरी से धन पंचम घर से देखा जाता है। पंचम भाव सट्टे, लॉटरी आदि का स्थान भी है। अगर इस स्थान में राहु अथवा केतु स्थित हो और पंचमेश बलवान होकर शुभ ग्रहों से युक्त अथवा दृष्ट हो तो लॉटरी से धन प्राप्त होने का योग बनता है। यदि बुध पंचमेश हो तो और भी पक्का योग बन जाता है, क्योंकि राहु केतु की भांति बुध भी सद्यः फलदायक है। पुनः यदि शुभ नवमेश भी इस योग में सम्मिलित हो जाए तो बहुत लाभ होता है, क्योंकि नवम भाव भाग्य का है और लॉटरी भी भाग्य का ही सितारा है, ना कि पुरुषार्थ का। याद रहे कि नवम से नवम होने के कारण पंचम में भी भाग्य का पर्याप्त अंश है। राजयोग के बारे में पंचम घर से कैसे जाने? नवम से नवम होने के कारण पंचम भाव भी शुभता में श्रेष्ठ है। यह भी एक त्रिकोण स्थान है, इसलिए चतुर्थेश केंद्र का स्वामी से पंचमेश का संबंध पाराशरीय नियमों के अनुसार राजयोग व धन आदि देने वाला होता है। साथ ही चतुर्थेश की दूसरी राशि भी अच्छे भाव में होनी चाहिए। तृतीय भाव और धनोपार्जन, यदि स्त्री की कुंडली में तृतीयाधिपति तथा लग्नाधिपति का धन भाव तथा धनाधिपति से युति अथवा दृष्टि द्वारा संबंध हो तो वह स्त्री अपने पुरुषार्थ से धनोपार्जन करती है। बाल अरिष्ट का पता पंचम भाव से कैसे करें? चंद्रमा जब पंचम स्थान में क्षीण बली होकर पाप ग्रहों के प्रभाव में हो तो बाल अरिष्ट योग होता है, क्षीण बली होकर के, अर्थात नवजात को शैशव काल में मृत्यु का भय रहता है। बुध चंद्रमा का पुत्र माना गया है, अतः इस विषय में यह भी चंद्रवत ही कार्य करता है, अर्थात बुध यदि पंचम भाव में पाप युक्त तथा पाप दृष्ट हो तो शिशु का रोग इतना गंभीर और जटिल हो जाता है कि डॉक्टरों को भी इलाज नहीं सूझता कि कौन सा इलाज करें।
पंचम भाव में पाप ग्रह हो तो सूर्य पंचम भाव में गर्भहानि करता है। चंद्रमा इस भाव में यदि बली हो तो अधिक संख्या में पुत्रियाँ देता है। मंगल यहाँ उत्पन्न हुए पुत्र का नाश करता है। यदि स्वक्षेत्र या उच्च राशि में न हो तो परंतु मेष राशि का मंगल पंचम भाव में गर्भहानि ही करता है, याद रखिए, क्योंकि मंगल पंचम स्थान से अष्टम तथा लग्न से द्वादश स्थान का स्वामी बन जाता है। बुध, जैसा कि हम ऊपर बता चुके हैं, चंद्रमा की भांति बाल अरिष्ट देता है। गुरु इस स्थान में यदि स्वक्षेत्र, उच्च राशि अथवा मित्र राशि में हो तो पुत्र देता है। अन्यथा स्थित होने तथा पाप दृष्ट होने पर पुत्र की प्राप्ति में बाधक होता है। पांचवें घर से पागलपन के बारे में विचार किया जा सकता है, क्योंकि पागलपन में बुद्धि का बिगड़ना अनिवार्य है, तभी आदमी पागल होता है। और पंचम स्थान क्या है? बुद्धि का है। इसलिए पागलपन की समस्या का उत्तर ढूँढने में लग्न, चतुर्थ भाव, चंद्रमा, बुध के अतिरिक्त पंचम भाव का विचार करना भी अनिवार्य है। पापी ग्रह, यहाँ पर जो ग्रह निसर्गत पापी है, जैसे मंगल, शनि, सूर्य, वो जब पंचम भाव में पड़ जाते हैं तो निर्बल हो जाता है पंचम भाव। इस अवस्था में उन भावों को जिनके की ये स्वामी हो हानि पहुंचाते हैं। अतः शुभ घरों के स्वामी परंतु नैसर्गिक पापी ग्रह जब पंचम भाव में स्थित हों तो उन पर शुभ दृष्टि आवश्यक है, अन्यथा वे अनिष्ट फल देते हैं। यदि पंचम भाव में चंद्रमा पापी ग्रहों से पीड़ित हो तो पिता को तुरंत ही अरिष्ट रोग होता है। इसमें देव केरलकार का कहना है कि सुते पापयुते चंद्रे शनि अंगारक वीक्षिते पिता अरिष्टम जन्मदाये दशांशान्न भुक्तिसु। अर्थात अगर पंचम भाव में चंद्रमा स्थित हो और उस पर शनि तथा मंगल की दृष्टि हो तो जातक की जन्म दशा अर्थात पहली दशा में ही तथा दशानाथ के नवांश के स्वामी की भुक्ति में पिता को विकट शारीरिक कष्ट होता है। यहाँ पिता को अरिष्ट की प्राप्ति का यह कारण नहीं है कि पंचम स्थान, दशम स्थान, जो कई आचार्यों की सम्मति में पिता का भाव है, उससे अष्टम बनता है और वहाँ पाप ग्रहों का प्रभाव है। बल्कि वास्तविक कारण यह है कि पंचम भाव पिता के भाव नवम भाव से नवम भाव बनता है। यदि पंचम भाव पीड़ित होता है तो दो, दो प्रकार से पिता के शरीर को कष्ट पहुंचाता है।
एक तो इसलिए कि भावात भावम के सिद्धांतानुसार पंचम भाव नवम से नवम होने के कारण नवम भाव ही समझा जाएगा। दूसरे, अरिष्ट का उल्लेख करते हुए हमारे कई महात्माओं ने, यहाँ तक बारह मिहिर आचार्य ने अपनी बृहद जातक ग्रंथ में लिखा है, सुत मदन नवांत लग्न रंध्रेशु अशुभयुतो मरणाय शीतरश्मि। अर्थात जब चंद्रमा किसी लग्न से पंचम, सप्तम, नवम, प्रथम अथवा अष्टम भाव में पापी ग्रहों से युक्त होता है तो मनुष्य की मृत्यु जन्म के शीघ्र बाद ही हो जाती है। इस सिद्धांत को यदि पिता की लग्न पर लगाया जाए तो स्पष्ट है कि पिता के स्थान नवम से नवम स्थान अर्थात पंचम स्थान में पाप युक्त चंद्रमा पिता को अरिष्ट देगा ही। तो ये रही कुछ महत्वपूर्ण जानकारियाँ। आपको लगी कैसी हमें ज़रूर बताएँ। इसके बाद हम पंचम भाव में पड़ने वाले जो राशियाँ हैं उनके अनुसार आपको फलादेश बताएंगे, परंतु इस वीडियो नहीं, दूसरे वीडियो के अंतर्गत हम आपको वह विषय देंगे। जुड़े रहिएगा। इस वीडियो का दूसरा भाग देखना मत भूलेगा, नहीं तो इसका भी आप अच्छी तरह ज्ञान प्राप्त नहीं कर पाएंगे। आपकी योग्यता के अनुसार आप इससे बहुत कुछ ग्रहण कर सकते हैं। बस सिर्फ आपका एकाग्र होना जरूरी है और पूरे वीडियो को ध्यानपूर्वक निष्ठा से, श्रद्धा से देख करके समझ पाएंगे और आपके ज्योतिष गणना का, फलादेश का महत्व आपकी एकाग्रता बलिष्ठ बना देगी। अतः पूरे वीडियो को ध्यानपूर्वक समझिएगा और दूसरे विभाग को भी वीडियो में देखिएगा। तो बस इतना कहने के बाद हम विराम लेते हैं। अगले वीडियो में पुनः मिलेंगे। पंचम भाव में मेष आदि लग्नों का क्या फल होगा, तो बस चलते हैं, लेते हैं विदा। नमस्कार, जय।